असलाम अलेकुम और असलाम अलेकुम पाकिस्तान मैं हूँ आपकी होस्ट डॉक्टर श्वाइमरान और आपके साथ आज मौजूद हैं बात करेंगे UBL Funds के हवाले से So UBL Fund Managers से हमारे साथ मौजूद हैं सेये तौसीफ हैमत असलाम अलेकुम वालेकुम असलाम जी जनाब तो आज जैसे कि हम बात करेंगे UBL Funds के हवाले से तो सबसे पहले तौसीफ साहब से जानना चाहेंगे कि आपकी UBL Funds का एक शौर्ट प्रॉफाइल क्या है First of all, thank you very much. UBL Funds का प्रॉफाइल के जिसास है कि ये एक 100% owned subsidiary है UBL Bank की 2002 के अंदर लांच वी थी और इस वाख हमारे पास six open-ended funds है several investment plans है 20 billion rupees assets under management है और अक्रॉस पाकिस्तान हमारे investment centers है तो आपने अभी जो है निया fund लांच किया है तो उसके हम जाना चाहेंगे कि क्या उसके features क्या है देखें फंड जो लांच हमने किया इसका नाम है UCPF2 UBL Capital Protected Fund 2 इस सीरी दो फंड्स Capital Protected Funds की सीरीज है इसका कि पला फंड लांच लांच है था हमने मार्च 2008 में ठीके और फंड लांच है और फंड कर रहे हैं कि और फंड भी हम लेके आएंगे तो इसकी क्या स्ट्राटेजी है देखें जैसे कि मैं आपको बताया कि इसके पैसे इन्वेस्ट करें अपने उनको सबसे पहले तो जो चीज इंशोर की जाएगी वो उनका प्रिंसिपल प्रोटेक्शन इस तरह से मुम्किन हो सकती है कि हम जो भी पैसा लोग वाहरे पास जमा करते हैं लेट से आफ और एक जेम्पल लेटे हैं कि उस लोगों ने मिलके मारे पैसा जमा करा एक मुच्छल फंड के अंदर एक हसार रोपय जमा करा है उस एक हसार पर बैंक डेपाउजिट के अंदर एक बात करते है तो यह एडपाउजिट मैंटर करता है कि उसके कौलिटी के है बने 200 पे कि व्युमिन एक जाते हैंаются 1000 रुपीज रमेनी Bullet conductor रेक्क्राइब्स कि अर्पि foundation रेक्वार के एनडे जिग्स करेंड़ करें जिस्युंदू है जिर्देश क्विलिभिस फुर्टे कुन रीजिंटेटर एक्वार्ट रहन है तो यह पर 7-8 investment centers हैं, ठिके, across all cities of Pakistan, फिर अगर आप करते हैं, otherwise और अर distribution कि अपर उसकते हैं एक एक investor कैसे पहुंच सकता है, tb. UBL 1100-plus branch network है, ठिके कोईभी investor गोरे फॉर्म्पावले हैं, ब्रोश्र अवेले हैं, वहाँ जाके, अपनी need analysis करवा के properly और funds में invest कर सकते हैं तो इस fund का क्या benefit होगा एक retail investor को मतलब अगर आप highlight करें कुछ specific features कि ये benefits हम comparatively दूसरे funds के मकाबले में इस fund में जाए हो जादा है तो क्या होगे देखें इसमें थोड़ा सा फिर हमें detail में जाना पड़े हैं अगर आप थोड़ा सा market को study करें दो साल या तीन साल पहले का आप market को study करें तो काफी losses investors ने देखे हैं जिन लोगों ने stock market में invest किया था उनके पास काफी losses आए ठीक है और ऐसे investors जो के equity market में invest करना चाहते हैं लेकिन एक कामिमाउन की वज़े से नहीं कर पाते हैं और दूसरा एक यह डर कि उनका principal protected नहीं रहेगा ठीक है तो इसके benefits सबसे पहले तो यह आजते हैं कि एक principal protection होती है एक individual investor को कि जो के खुद access नहीं कर सकता वो जाके वहाँ पर हम उसको access provide करते हैं एक यह बहुता है जाएं पर एक तक्स के benefits आजते हैं एक individual investor मुच्छल फंड में इंवस्त करता है तो उसके income tax benefits मने उसको को को कुई और अश्र करंट ग्लॉन को को और tax चाहँ नहीं होता सको that say for example with holding tax उसको चाहँ नहीं होता है ठीक है राइसरी प्रवीच्ट इस पीच्ट सम्में प्रिषण क्यों ही जैसे पर हम को था थेटीर लैटन्स यह को से सम्मिल्द पैसे डियम नहीं है, जब बां, बवाउन है, बिल्किल बिल्किल सबैखें तो हुझ एडेली डिजस दिस दीसदाइन तरय है , नियुकिन अग्याया principle, इस चीस सब्ट देजाइन क्या है जीक्तिनव कर लेते हैं तो उनको हम नीट एनालसिस करते हैं उनका प्रॉपर हम देखते हैं क्या उनके उप्जेक्टिव्स है कोई 2-3 साल में क्या चीज़ा चीज़ अचीज़ करने जाते हैं तो उसके अकॉर्डिंगल उनका रिस्क अपटाइट किया है ठीक है यह सब करने के बाद हमें जलता है कि हम ऐसा objective 2-3 साल के बाद नने वाला है और ऐसे इनवेस्टेव जिनका risk capitide low है उनको हम recommend करते हैं कि हो ऐसा funds के निए invest करें क्योंकि कुछ ऐसे investors भी हैं जो कि direct equity exposure लेना चाते हैं तो उनको भी हम एड्वाइस करते हैं कि बजाए आप किस तरह से काम करती है तारके next time around जब आप direct equity exposure लेंगे तो आपको फाइदा हो सकता है उसके है राइट अच्छे ये बताइए तौसीफ साब के इस fund का unit price क्या है देखे इस fund की unit price है 100 rupees okay okay right 100 rupees का एक unit for example मैं 1,000 rupees invest करता हूं तो मुझे 10 units मिलेंगे तो ये बताइए कि जैसे हम investors की बात करें तो किस तरह के लोग या कौन सी टाइप of investors जो है उनको इस fund में इस करना चाहिए लिके जैस मैंने भी आपको बताया low risk profile investors जो है जो कि रिस्क नहीं ले सकते हैं जिनके लिए principal safety जो है prime concern होता है ठीके ऐसे investors जो के ऐसी चीज़ों के लिए प्लान कर रहे हैं उन objectives के लिए प्लान कर रहे हैं जो दो या तीन साल के बाद आने वाली है ठीके ऐसे investors जो के normal saving करते हैं current accounts के लिए international products तो इस पेटर कि वह ऐसे funds के लिए रहे हैं ताकि उनको equity exposure मिले उनका expected returns बढ़ सके लिए इसके इसके इलावा जो जितनी भी बाते हैं भी हमने की है पषसके इसके एक बाते हैं फान सकी मिलें हैं असकेया कहुआण이야 है बाते सकते हैं चाल करते हैं फिर उनका कॉंन्टा कि जगह पाहई फीचन कर और अन्या चाल कर रहे हैं कि किसी भी कितनी प्रेंटीन सथ कानल कहिए लाँगिया जए दया कोई इतनी बहुत बहुत दग्युमेंटेशन है, Stop! कोई इतनी बहुत बहुत दग्युमेटशन शेर्टोप कर नहीं विछ सेर्ट एंड अधर मुश्मियन्टिस में कर थे, तो यहां हम अपने listeners को once again पताना चाहेंगे कि अगर आप इस fund के लिए apply करना चाहते हैं और आप इसके बारे में डीटेल information चाहते हैं तो 0800-00026 पे आप डाइल कर सकते हैं और मजीद मालूमात हासल कर सकते हैं तो यहां पर एक और आप करूंगा कि अगर और सादर information कुछ लोग ऐसे जो इंटरेंट से फिमिलियर हैं यूज करते हैं तो आप यह एड्रेस पे जा कि अपनी के बारे में जान सकते हैं हमारी और प्रडेक्स के बारे में जान सकते हैं तो उनके लिए www.ublfunds.com www.ublfunds.com यह एड्रेस है जिस पे आप जा कि मजीद information हासल कर सकते हैं और इस fund से फायदा हासल कर सकते हैं तो असीफ साब का बहुत बहुत शुक्रिया हम बात करे थे अबाट UBL Funds और आपकी तश्रीव आवरी का बहुत शुक्रिया तैंक यू बेरे मुच तैंक यू कर सकत तो